हेलो बच्चों स्वागत है आपका गुर्मेंटिक जाम्स अड्डा में बच्चों CBSC Board Exam 2020 में क्लास 12 के Chemistry सब्जेक्ट के important topics और important questions के साथ में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको Chemistry सब्जेक्ट में selective study करनी है आप थोड़ा सा कम करके पढ़ना चाहा रहे हो स्लेबस आपको ज़्यादा tough या ज़्यादा lengthy लग रहा है तो क्या-क्या पढ़ो ताकि आपके अच्छे marks भी आ जाए और कम समय में आपकी preparation भी अच्छे से हो जाए तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा और दोस्तों इस वीडियो में हम आगे बढ़ें इससे पहले अगर अभी आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हो या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और इस वीडियो को लाइक कर दीजे ताकि हमको भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाए ताकि हम इस तरीके की वीडियो आपके लिए ला सकें आईए बच्छों शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से आप इन टॉपिक्स को पढ़ सकते हो और इसके PDF फाइल को डाउनलोड कर सकते हो ताकि जब भी आप कामन करे तो आप इसको ओपन करके पढ़ाई कर सको दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देते हैं इसके लिए आपको फोटो लेना है और इसको क्रॉप करके भेज देना है और तुरंत 10 सेकंड के अंदर आपको धेर सारे सॉल्यूशन मिल जाएंगे जो सॉल्यूशन आपको पसंद आया उसको देख लीजिए इनके होटसप नमबर पर भी आप फोटो को स्केंड करके भेज सकते हो वहाँ पर भी आपको सॉल्यूशन तुरंत 10 सेकंड के अंदर मिल जाएंगे आपका लिंक और होटसप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों मैं आपको ले आया हूँ गवर्मेंट इग्जाम्स अड्डा यूट्यूब चैनल के ओफिसल वेबसाइट www.examtub.com पे और यहाँ पे आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आप जब भी यहाँ पे विजिट करोगे तो बहुत सारी जरूरी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी और यह सारी चीज़ें आपकी हल्प के लिए बनाई गई है फिलाल यहाँ हम बात कर रहे हैं CBSC Class 12 के chemistry subject के important questions की जो chapter wise यहाँ पे available हैं और आप इनको free में download भी कर सकते हो तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले तो यही पता होगा कि इस साल CBSC का syllabus chemistry subject के लिए update हो गया है बहु सारे उसमें से topics और chapters हटा दिये गए हैं तो यह आपको पता ही होगा और हमने एक और वीडियो डाला था इसी से related जिसमें कुछ कमिया रह गई थी जिसको हम update नहीं कर पाये थे सलेबस को तो इसको फिर से एक बार हमने बहु सारे subject specialist से बात करी है और यहाँ पे last year के जो question paper थे उनकी analysis करने के बाद में हमने इसको फिर से तयार किया है और हमारे team के मेहनत आपको इसमें दिखेगी हमने जितना सम्होब हो सका है प्रयास किया है कि आपको अच्छे से समझाय जा सके तो आप इस article को आकर करके यहाँ पे पढ़िएगा यहाँ पे सबसे पहले आपको link मिलेगा official जो आपका syllabus है उसको download करने का क्योंकि आप इसको जब download कर लोगे तो आपके अंदर confidence बढ़ेगा अगर आपने इसको download कर लिया है तो फिर नीचे आपको जाना है यहाँ पे हमने unit wise breakup दे रखा है कि किस unit से कितने questions पूछे जाएंगे तो यहाँ पे physical chemistry में 23 नंबर के questions आएंगे उसके अलावा अब इसमें से कौन कौन से questions आएंगे किस तरीके से आपको इनको पढ़ना है कौन से questions important है कौन से questions ज़्यादा important है उसकी एक पूरी list हमने यहाँ पे दी हुई है कहाँ से theoretical questions आएंगे कहाँ से numerical questions आएंगे तो यह आपको यहाँ पे मिल जाएगा और यह बहुत ही अच्छे ठंग से यहाँ पे paste किया गया है जो जो questions ज़्यादा important है उन पे हमने marking कर दी है उनको आपको छोड़ना नहीं है पढ़ना तो इसमें दिये गए सारे topics हैं और इनसे questions आते हैं किस तरीके से आते हैं अब यहाँ पे देखे इन और्गेनिक केमिस्टी से 19 नमर का question आएगा इसमें कौन-कौन सी units है और क्या-क्या आपको पढ़ना है यह सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है अब यहाँ पे किस तरीके से आपको पढ़ना है इसके related यहाँ पे tips भी दी गई है कौन-कौन से topics को आपको cover करना है तो यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी और इसको आकरके आप इसमें पढ़ लीजिएगा यहाँ पे जो organic chemistry है 28 marks के questions पूछे जाते हैं किस chapter से क्या पूछा जाता है यह हमने detail में आपको बताया है कि कहां से short note आएंगे कहां से आपको numerical questions आएंगे कहां से किस तरीके का question इसमें पूछा जाएगा और इस साल कौन सी probability जादा है तो यह आकरके बच्चों एक बार इसको पढ़ लीजिएगा और ठीक से इसमें दिया हुआ हमने प्रियास किया है कि आपकी समझ में बहुत अच्छे से आए और बहुत ही ज़्यादा research वर करने के बाद में हमने इसको तयार किया है तो इसको आकरके एक बार देख लीजिएगा और हमारा प्रियास यही रहेगा कि इस website पर और इस YouTube चैनल के माध्यम से आपको वही चीज़े provide करवाई जाए जो आपके काम की हूँ और आपको भ्रमित ना कर रही हूँ तो उमीद करता हूँ कि यह आपके काम में आएगा और जब सबसे last में आप पहुँचोगे तो यहाँ पे आपको link मिलेगा जो CBSC Chemistry Class 12 के important topics आपने उपर देखे हैं इससे file directly आप download कर पाओगे और download करके आप इसको पढ़पाओगे तो इस website पे अगर आप visit करोगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद है यहाँ पे बहुत सारी information आपको मिलने वाली है तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों में share कर दीजिएगा तकि उनको थोड़ी सी help मिल जाए और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को like ना किया हो तो वीडियो को like कर दीजिएगा यह हमारा असली motivation होता है और उससे हमको motivation मिलता है कि आपके लिए हम और भी अच्छी अच्छी और नई-नई informations लेकर के आएं तो जल्दी ही physics, chemistry और commerce system के subjects है उनके साथ में ही CBSC के class 10 subject के important questions के साथ में मैं फिर से आपसे मिलता हूँ तब तक के लिए all the best May God bless you Thank you for watching this video